असलाम अलेकुम एवन आज मैं आपके साथ चिकन कुफते पिलाओ की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसके लिए आपको इना बहुत साथा टाइम की भी ज़रत नहीं है और यह रेसिपी बहुत जल्दी से बन जाती है ना जादे मसाले लगते है और ना ही जादा काम तो और दो के रख दिया है और इसका सारा पानी निकाल दिया है यहां हम इसमें वन एन आफ टी स्पून जिंजर गार्लिक और चिली का पेस्ट जो होता है वो इसमें आड़ कर देंगे और साथी में यहां पर मैं हाफ टी स्पून लेमन जूस आड़ कर रही हूँ तो अभी हम इसमें कुछ ड्राइम ऐट कर देंगे तो यहां पर हम redu चिली पाउड़र जो होता है यूसे आड़ करेंगे लेकिन नमका हम अपने टेस्ट के साब से डालेंगे और अभी हमें इसे अच्छी तरह से मिक्सी में पीस लेना है हमें इसे कुफत का शेप देना है तो ये सारी मसालो और चिकन को हम अच्छी से पीस लेंगे और इस तरह से हम इसे रेटी कर लेंगे जब हम टीसेंगे ना तो इसमें हमें पानी बिल्कुल भी आड़नी करना है वना हमारी कुफत का शेप नहीं बनेगा अच्छे से अभी इसमें मैंने थोड़ा सम मेल्टीड बटर एड़ कर दिया है और फ्रेश कुरियंडर इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इस तरह से हम इसे कुफते का शेप देंगे आप राउंड शेप कोई भी शेप दे सकते हो साइज भी आप कुछ भी रख सकते हो तो इस तरह से हम इस सब को रेडी कर लेंगे काफी कुफते बन जाते हैं, इतने कम चिकेद में भी तो यहां पर मैंने एक पाट ले लिया है जिसमें हमें प्लाव बनाना ना सिम हम उसी में हमारे जो कुफते हैं वो डी फ्राइ कर लेंगे इसलिए मैंने इसमें आईल थोड़ा जादा दाला है यहां पर हम एके करके कुफतो का एड़ कर देंगे और मेडियम टू हाइ फ्लेम पर हम इसे फ्राइ करना है और एक से देल्ड मिनिट ना हम इसे टच नहीं करेंगे वना हमारे कुफते के टूट भी सकते है एक से देर मिनिट जब हो जाय तो हम इसे थोड़ा सा इसकी साइट को change कर लेंगे यहां पर मैं थोड़े थोड़े करके इसकी साइट को change कर रही है इसी तरह से हम सारे कर लेंगे यहां पर दीखें काफी अच्छा एक कलर आ गया है जैसे golden color होता है, golden brown color तो बस यही color हमें चाहिए था तो यहां पर अभी हम हमारे सारे कुफते ready हो गए हैं तो अभी हमें निकाल देंगे निकाल के हम इसे side में रख देंगे यह देख सकते हैं काफी अच्छे बन गए कुफते और tasty भी बहुत है तो यहां पर मैंने सारे ready कर लिया है और इन्हें सारे को निकाल दिया है अब यह same pot में हम हमारे प्लावर ready करेंगे तो यहां पर मैंने एक cup onion आड़ कर दिये जिसे मैंने बारीक slices में कट कर लिया था और इसे हम golden ब्राउन कलर आने तक इसे फ्राइ कर लेंगे और इसमें से थोड़ा सा हम निकाल लेंगे जब हम गानिश करेंगे न बलाव की तो हम उसमें आड़ करेंगे और यहां पर मैंने टेमेटो आड़ कर दिया है वन कप यह दो medium साइज की टेमेटो होगी उसे आड़ कर दिया है और यहां पर कुछ गरम मसाले है उसे भी हम इसमें आड़ कर देंगे यहां पर मैंने शाइजीरा लिया है सिनिमन स्टिक लिया है ब्लैक पेपर लिया है लॉंग लिया है ग्रीन इलाइची जोती है न हरी लाइची वूल लिया है तो यह सारे हम इसमें गरम मसाल कर देंगे और इसे भी चला लेंगे अच्छी तरह से और यहां पर मैंने अतिरक लसन और मिर्ची जो होती है ग्रीन हरी मिर्ची उसका भी पेस्ट बना लिया था और वो भी हम इसमें आड करतेंगे क्योंकि हम इसमें रेड चीली पाउडर आड नहीं करने वाले तो हम इसे इ मतर होता है वो आड कर दिया है और साथ ही में वन फूत कप हम इसमें गाजर भी आड कर देंगे और इसे भी हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ और नमक आड कर देंगे नमक हमारे तेस के हिसाब से हम इसमें डालेंगे और अच्छे से मसालों को बूल लेंगे ज इस तरह करने से कुफटों में टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो अभी मैंने सारे कुफटी निकाल दिये हैं, और अभी हम इसमें राइस अड़ कर देंगे, तो जो राइस है वो वन एन आ फ कप मैंने लिया था और पानी में वाश करके इसे सोग कर लिया था, पानी में ही 2.5 का पानी दाला है टोटल और इसे अच्छे तरह से हम ट्राइ होने देंगे जब पानी पूरा ट्राइ हो जाएगा ना तो हम इसमें हमारे कुफतों को आड़ कर देंगे उपर दम पे रख देंगे जो हमारे पास ब्राउन अनियन था बिलिस्ता उसे भी हम उपर ही साती में दाल देंगे और इसे दम पे रख देंगे 15-20 मिनिट्स के लिए और 20 मिनिट्स के बाद जब आप इसे ओपन करोगे तो इसमें बहुत अच्छी को आती है यह प्लाव भी बहुत सिंपल है और लेकिन उतना ही टेस्ट में बहुत अच्छा बनता है तो आप इस तरह से एक ब आप गालु और इसलिए को आप आप इसलिए आप इस फाल ना यू आ यू बहुत फाल इस थायए नहीं आप इस तरह उझा को आप रख इस ठीट को आप ढी को इस जो अच्याम बहुत इस आप आगार आप इस झाल झाल